यहां पर मेरी मुर्गियां हैं दिखाता हूँ आपको सपेल अपनी मुर्गियां आपको में दिखा दूँ यह रहा इसके तीन बच्चे यह रही इनकी माँ एक बच्चा यह रहा और एक बच्चा हो रहा एक कांगा एक और आया यह भागा तो यह तीन बच्चे हैं और यह मे आप लोग उमीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे हम अपनी मुर्गों के बनाने जा रहे हैं कुछ हेल्दी डाइट इसमें हम कुछ इंसेक्ट कुछ क्यूए पैदा करेंगे यह नया तरीका है आपको लोगों ने दिखाया होगा कि खल जो होती है लाई के बाद बचीवी अब उससे बनाना सिखाया लेकिन मैं आप लोगों को सिखाओंगा कुछ नए तरीके से तो आपको बढा दूं क्या क्या उसमें यूज़ हूंगा क्या क्या चीज झाओ तो भुस्टी आटे के बाद जो बज्ज़ाती है आटाचाइँ के बाद जो गंदगी होती है जो आटे की तरह दिखती है वो लेनी है आपको थोड़ा साचाम ले लेना आपको कट्छे वी चामण डेने उसके बाद आपको यहां पर रखने के बाद मैं आपको रिज़र्ड दिखाता हूं आज कैसा है तो फूराना का रखत विदो जब मैंने बना कर रखता हूं ठीक है। आज हमने अपती मुर्गियों के निए कीडे तैयार करने के निए एक जुगार करा है जिसमें भुसी होती है जो आटे की वो मैंने इसमें डाली उसको पर से पानी डाला फिर इसकुछ चावर डाले चावर डालें बाद मैंने थोड़ा तर्बूस्ता सडावा वो भी इसमें कर डाल दिया इसके अंदर छुपा दिया अब हम देखेंगा इसे दो तीन दिन बाद क्या है इसका मतलब रिजल्ट ठीक है कि देखिए यहां पर डल चुका है मैं अपने वाली वीडियो देखिए मैंने आपको दिखाए अब मैं आपको आज की वीडियो दिखाता हूं कि देखिए यह रहा इसका आज का करेंट स्टेटस और कीड़े जो है हमारे अब यह देखिए आपको दिख रहे होंगे हिलते हुए आप देखते रहे हैं आपको दिख रहे हैं यहिलते हुए खल नहीं है यह कुछ चावल है और भुसी जो बची होती है यह उसका मिक्ष्चर है मैं आपको और अंदर से दिखाता हूं यहां पर देखिए आप यह देखिया कैसे कैसे कुछे बने हुए है माशाला मुर्गी हमारी खोब पेड़ भर कर खाएगी ने तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो जो आप लोगो विस्ताथ शेयर करना मुझे जरूरी थी मैंने आप लोगों को दिखाया किस तरीके से हमने अपनी मुर्गी नहीं कीड़े बनाने रखे तो अरहम्दुलिल्ला रिजल्ट भी हमारा सक्सेस्फुल हो चुका है आ नहीं डिया बहुता हुआ है आतार कि गुद्य कात्यों